नमस्कार, Guru Gyan के डेली न्यूज़ अपडेट प्रोग्राम में आपका स्वागत है। इस डीएनयू में चर्चा का विषय है दिल्ली सल्तनत की पहली महिला सुल्तान। razia sultan के नाम को कौन नहीं जानता। razia sultan दिल्ली सल्तनत काल में महिला सशक्तिकरण का एक मजबूत प्रमाण है, भले ही यह सशक्तिकरण उनके द्वारा खुद से ही अर्जित क्यों न किया गया हो। रजिया दिल्ली सल्तनत की पहली महिला शासिका थी। रजिया का पूरा नाम जलालात उद्दीन रजिया था। उनका जन्म 1205 ईस्वी में बदायूं में हुआ था। इनकी माता कुतुब बेगम और पिता शमसुद्दीन इल्तुतमिश थे। भारत के मुस्लिम इतिहास में वह पहली स्त्री थी जिसने दिल्ली के राज सिंहासन पर बैठकर एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न राजतंत्र के सिद्धांत को अपनाया था। रजिया के पिता इल्तुतमिश ने रजिया को शासन करने का भी प्रशिक्षण दिया था और जब इल्तुतमिश ग्वालियर की ओर एक अभियान पर 1231 से 1232 ईस्वी में निकले थे तो वे रजिया को सल्तनत की जिम्मेदारी सौंप गए थे और इस समय जिस सूझबूझ से रजिया ने शासन की बागडोर संभाली, उससे अत्यधिक प्रसन्न होकर इल्तुतमिश ने अपने जीवित रहते ही रजिया को अपना उत्तराधिकारी घोषित कर दिया था। इल्तुतमिश के सबसे बड़े बेटे और उत्तराधिकारी नसरुद्दीन महमूद बारह सौ उनतीस ईस्वी में एक लड़ाई में मारे गए थे और उन्हें अपने छोटे बेटों पर यकीन नहीं था। इल्तुतमिश की इच्छा के खिलाफ कुछ प्रभावशाली लोगों ने रजिया के छोटे और नाकाबिल भाई रुकनुद्दीन फिरोज को अप्रैल 1236 से अक्टूबर 1236 को तख्त पर बैठा दिया था। रुकनुद्दीन केवल नाममात्र का शासक था और वास्तविक सत्ता उसकी मां शाह तुर्कान चला रही थी। जनता में उसके प्रति आक्रोश पैदा हो रहा था, जिसके बढ़ने पर रकनुद्दीन और शाह तुर्कान की हत्या कर दी गई और दिल्ली सल्तनत की सत्ता पहली बार एक स्त्री के हाथ में आई, जब 6 नवंबर 1236 को razia sultan सत्तासीन हुई। रजिया ने अपने शासन के आरंभिक काल में ही बदायूं, मुल्तान, हांसी, लाहौर जैसे क्षेत्रों के सूबेदारों और अमीरों के विद्रोह को दबाने के लिए उनमें आपसी फूट डलवाने की रणनीति अपनाई, जिसमें वह सफल भी रही। रजिया ने ख्वाजा मुहाजबुद्दीन को अपना वजीर नियुक्त किया था। मलिक सैफुद्दीन ऐबक को सेना का अध्यक्ष नियुक्त किया। इख्तियारुद्दीन याकूत को अमीर आखुर, मलिक इज्जुद्दीन कबरी खां अयाज को लाहौर का सूबेदार नियुक्त किया और सेनाध्यक्ष की मृत्यु हो जाने पर मलिक कुतुबुद्दीन हसन गौरी को नायब लश्कर पद पर नियुक्त किया था। रजिया को शासक बनते ही उसे करमत और मुजाहिदों के विद्रोह का सामना करना पड़ा, लेकिन रजिया ने सेना की सहायता से इस विद्रोह को कुचल दिया। यह घटना बारह सौ सैंतीस ईस्वी में घटित हुई थी। रजिया के शासन के दौरान ही रणथंभौर के पतन की घटना देखी गई। ग्वालियर के दुर्ग रक्षकों की समस्या का समाधान भी रजिया ने अपने शासनकाल के दौरान किया। उसने मंगोलों के खिलाफ सैफुद्दीन करलूक को मदद न देने की नीति भी अपनाई रखी। इस मामले में रजिया ने अपने पिता इल्तुतमिश की नीति का अनुसरण किया।
razia sultan के बारे में एक खास बात यह भी है कि उसने अपने शासन के दौरान सिक्कों पर अपने लिए उम्दत उल निरसवा यानी स्त्रियों के उदाहरणीय उपाधि का प्रयोग करवाया। साल 1240 में बहराम शाह के साथ साजिश रचने वाले ही कुछ लोगों ने रजिया की हत्या कर दी और इस प्रकार 14 अक्टूबर 1240 के दिन रजिया के जीवन का सूर्य अस्त हो गया। सुप्रसिद्ध इतिहासकार मिनहाज उस सिराज ने लिखा है कि रजिया एक महान शासक, कुशाग्र बुद्धि, न्यायप्रिय, हितकारी, विद्वानों की आश्रयदाता, प्रजा का कल्याण करने वाली एवं सामरिक गुणों को रखने वाली स्त्री शासक है। गद्दी पर बैठते ही रजिया ने पर्दा उतार फेंका और पुरुषों जैसे वस्त्र एवं चोगा धारण कर लिया। वह बड़े प्रभावशाली ढंग से अपना दरबार चलाती थी।